गुड मॉर्निंग बच्चों, आज अपन बात करते हैं हॉफमान एलिमिनेशन। हॉफमान एलिमिनेशन पर अपन बात कर रहे थे। लास्ट वीडियो में भी इसके बारे में मैंने आपको ज़्यादातर बातें बताई दी थी, पर आज अपने रिवाइज करते हैं विद एग्जांपल और इसकी मैकेनिज्म अपने यहाँ पर आज लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर आपको क्या बताया था कि भाई जो हॉफमान एलिमिनेशन है वो क्या है कि सेटजेफ रूल का क्या होता है, बिल्कुल ऑपोजिट, यानी कि उसका विपरीत होता है। इसमें भाई सेटजेफ रूल में तो अपन क्या कहते हैं कि अधिक प्रतिस्थापी वाली एल्किन बनती है, ठीक है। बट यहाँ पर क्या है कि हॉफमान जो एलिमिनेशन है इसमें क्या होता है कि जो एल्किन फॉर्म होती है वो कम प्रतिस्थापी वाली एल्किन यहाँ पर बनती है, ठीक है। तो अब यहाँ पर क्या है कि जैसे अपने एक एग्जांपल ले रहे थे कि क्या है कि यदि अपन क्या लेते हैं कि चतुष्क अमोनियम साल्ट यानी कि क्वार्टरी अमोनियम साल्ट, इसको क्या बोलते हैं, क्वार्टरी। कल मैं लिखना भूल गया बेटा, है ना, क्वार्टरी, अरे चतुष्क अमोनियम साल्ट या क्वार्टरी अमोनियम साल्ट, ठीक है ना। या क्या लेते हैं, सल्फोनियम साल्ट लेते हैं। अगर क्या है कि भी ये क्या है कि साल्ट जैसे किसी भी चार्ज जो यानी कि आवेशित जो सबट्रैक्ट है, सबट्रैक्ट को अपन हिंदी में क्या बोलते हैं इसको, कि जो सबट्रैक्ट होता है उसको अपन बोलते हैं क्रियाधार, ठीक है ना। सबट्रैक्ट को क्या कहते हैं, क्रियाधार, हिंदी वर्ड, ठीक है। तो सबट्रैक्ट की क्या है कि एलिमिनेशन रिएक्शन कराते हैं या कराई जाए तो प्रोडक्ट के रूप में क्या होता है कि लेस सब्स्टिट्यूट वाली यानी कि कम प्रतिस्थापी वाली एल्किन की क्या होती है, प्रायिकता होती है, यानी कि प्रायिकता से वो बनती है, प्रोबेबिलिटी, ठीक है ना। कि यानी कि कहने का मतलब एक सिंपल सी बात है कि भाई इस नियम में क्या है कि भाई जब अपन क्या है कि जैसे क्वार्टरी क्वार्टरनरी जो अमोनियम साल्ट लेते हैं या सल्फोनियम साल्ट लेते हैं, तो इसकी अगर अपने बात करें कि इसमें एलिमिनेशन रिएक्शन होती है तो उस कंडीशन में यहाँ पर क्या है कि भाई कम प्रतिस्थापी वाली एल्किन बनती है। बस आपको तो ये दिमाग में रखना है, फालतू की बात क्या दिमाग लगाना, ठीक है ना। तो यहाँ पर क्या है कि भाई कम प्रतिस्थापी एल्किन क्यों बनती है, कैसे बनती है, तो उसका रीजन अपन यहाँ पर क्लियर करेंगे अब। तो जैसे यहाँ पर क्या है कि अपन एक उदाहरण लेते हैं कि कल अपनी एग्जाम्पल पे अपने बात रोकी थी, तो एग्जाम्पल जैसे आप यहाँ पर क्या है कि जो क्वार्टनरी अमोनियम साल्ट है, ठीक है ना, ये अमोनियम साल्ट क्या है कि जैसे अपने एक रिएक्शन ले रहे हैं यहाँ पर कि भाई ये अमोनियम साल्ट है यहाँ पर quaternary C S three C S three C H two C H three और क्या है C H two C H two C H three, ठीक है। ये क्या है, अमोनियम का क्या है, चतुष्क अमोनियम साल्ट, अमोनियम साल्ट, ये अपन ने यहाँ पर लिया, ठीक है ना। इसके साथ हाइड्रोक्सिल आयन और रहेगा, ठीक है ना, ठीक है। ये हो गया अपना क्वाटरनरी अमोनियम साल्ट, या क्या है यहाँ पर आप समोनियम सॉरी सल्फोनियम साल्ट ले सकते हैं। तो जब आप क्या है कि इस साल्ट को आप क्या करते हैं, हीट करते हैं, क्या करते हैं, हीट करते हैं, तो इसमें से क्या होता है, एक वाटर मॉलिक्यूल का एलिमिनेशन होता है। अब यहाँ पर क्या है, देखो भाई ओ एच तो हाइड्रोक्सिल ग्रुप तो यहाँ पर है भाई, एक तो ये जाएगा ही जाएगा। अब बात आती है कि भाई जो एल्कीन कौन सी फॉर्म होती है, एक तो देखो ये प्रोपेन वाला ग्रुप हो गया यानी प्रोपिल, और एक है इसमें एथिल। तो जो हॉफमन जो एलिमिनेशन है इसमें क्या कहते हैं कि भाई जो यहाँ पर क्या है कि भाई जो हाइड्रोजन होगा यानी कि जो प्रोटॉन रिलीज होगा वो यहाँ से होगा, ठीक है ना, यानी कि एथिलीन ग्रुप से यहाँ पर क्या होगा कि प्रोटॉन रिलीज होगा और यहाँ पर क्या फॉर्म होगी, कम प्रतिस्थापी वाली एल्कीन फॉर्म हो जाएगी, ठीक है। अब ये कैसे होगी अभी आपको उसमें क्लियर करेंगे, ठीक है, मैकेनिज्म बताएँगे। तो यहाँ पर आपको क्या फॉर्म हो जाएगा, यहाँ पर C S three N C S three, ठीक है, और C H two C H two C S three, ठीक है। प्रोपिल ग्रुप तो नाइट्रोजन के साथ जुड़ा हुआ है, और प्लस आपको क्या फॉर्म होगी यहाँ पर C H two C H two यानी कि एथीन। तो एथीन यहाँ पर कैसे फॉर्म हो रही है, अब अपनी बात यहाँ पर करेंगे अपन, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होता है कि यहाँ पर क्या है कि भाई जो क्वाटरनरी अमोनियम साल्ट है इसमें एथिल और प्रोपिल दो समूह जुड़े हुए हैं भाई, मैथिल एथिल और प्रोपिल। भाई मैथिल से तो अपना लेना देना है नहीं, क्योंकि इनसे तो एल्किन फॉर्म हो ही नहीं सकती। तो अपन यहाँ पर क्या है कि मेन बात किस पर करते हैं, एथिल और प्रोपिल ग्रुप पर बात करते हैं, ठीक है। तो एथिल और जो प्रोपिल है ये क्या है कि भाई दो समूह है, यानी कि यहाँ से एलिमिनेट होने वाले दो ग्रुप हो सकते हैं भाई, इनमें से क्या है कि बीटा हाइड्रोजन का एलिमिनेशन हो सकता है इनमें से कोई से में से भी, ठीक है। लेकिन क्या है कि दोनों में से क्या होता है कि जो लेस सब्स्टिट्यूट यानी कि कम प्रतिस्थापी वाली यानी कि एथिल समूह है उसके क्या है कि एथिलीन के रूप में वो क्या होता है, यानी कि एथीन के रूप में वो क्या होता है, एलिमिनेट होता है, यानी कि मुक्त होता है, फ्री होता है। जबकि प्रोपिल जो समूह है वो नाइट्रोजन के साथ ही जुड़ा रहता है, ठीक है ना। तो इसकी मैकेनिज्म किस तरह से है वो अभी बात करते हैं अपन, मैकेनिज्म बताते हैं अभी, पहले इस बात को नोट करते हैं। इस साल्ट में, इस साल्ट में एथिल व प्रोपिल, प्रोपिल टू ग्रुप, दो समूह, दो ग्रुप एलिमिनेट यानी कि विलोपित होने वाले हैं, लेकिन बोथ ऑफ देम, दोनों में से, दोनों में से कम प्रतिस्थापी यानी कि लेस सब्स्टिट्यूट, सब्स्टिट्यूटेड प्रतिस्थापी ethyl group, ethyl group ethene या एथिलीन के रूप में मुक्त होता है, ठीक है, तथा प्रोपिल ग्रुप, अरे प्रोपिल ग्रुप नाइट्रोजन एटम के साथ जुड़ा रहता है, ठीक है। अब बात करते हैं अपने रिएक्शन मैकेनिज्म। रिएक्शन मैकेनिज्म में अपन बात देखें तो यहाँ पर क्या होता है कि भाई अपन जो क्वार्टरनरी अमोनियम साल्ट लेते हैं, ठीक है, तो इसमें कैसे सिस्टम है, देखिए यहाँ पर कि भी ये आपके पास नाइट्रोजन इस पर पॉजिटिव चार्ज क्यों आया, क्योंकि इसने एक्स्ट्रा बॉन्ड बनाया, लोन पेयर क्या हुआ, इसका पार्टिसिपेट हुआ, ठीक है। तो ये दो यहाँ पर मेथिल ग्रुप है ही, क्वार्टरनरी फॉर्म करेंगे तो अपन, ठीक है। अब दूसरा यहाँ पर क्या है कि propyl group C H two C H two C H three, ये इसका हो गया प्रोपिल ग्रुप, और इधर क्या है इसका एथिल ग्रुप है, इधर क्या है इसका एथिल ग्रुप है, C H two C H two, इसके साथ मैं एक एच अलग लिख रहा हूं यहां पर, ठीक है ना, और हाइड्रोक्सिल आयन है यहाँ पर, तो ये हाइड्रोक्सिल आयन मैंने यहाँ पर अलग से लिखा है, ठीक है ना भाई। इसके साथ ये जैसे आपको ये हाइड्रोक्सिल बताया तो हाइड्रोक्सिल ग्रुप इसमें है ही, साल्ट में फॉर्म है। अब यहाँ पर क्या होता है कि <coughs> कैसे कैसे क्या सिस्टम होगा भाई, एथिल कैसे यहाँ से रिलीज होगी, तो देखिए यहाँ से इस बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन नाइट्रोजन के पास, तो नाइट्रोजन का पॉजिटिव चार्ज खत्म हो जाएगा, ठीक है। दूसरी बात क्या होती है कि यहाँ से क्या होगा कि भाई ये जो बॉन्ड है इस बॉन्ड का भी क्लीवेज होगा और इस बॉन्ड के जो इलेक्ट्रॉन है वो कहाँ शेयर होंगे, इनके बिटवीन हो जाएँगे। तो यहाँ पर इनके बिटवीन क्या हो जाएगा, डबल बॉन्ड फॉर्म हो जाएगा। और यहाँ से क्या होगा कि भाई ये प्रोटॉन रिलीज होगा, तो ये प्रोटॉन क्या है कि हाइड्रोक्सिल आयन के साथ वाटर मॉलिक्यूल के रूप में क्या हो जाएगा, एलिमिनेट हो जाएगा, ठीक है। तो आपको यहाँ पर क्या फॉर्म हो जाएगा कि भाई C H three N C H three और C H two C H two C H three nitrogen पर लोन पेयर प्लस आपको C H two double bond C H two और यहाँ पर आप वाटर मॉलिक्यूल राइट करेंगे। अब यहाँ पर क्या है कि भाई अपन ये कहें कि भाई ऐसा क्यों हुआ, तो यहाँ पर क्या है कि जो नाइट्रोजन एटम है वो पॉजिटिवली चार्ज है। क्वाटरनरी अमोनियम साल्ट में क्या है कि जो नाइट्रोजन एटम है वो क्या है, पॉजिटिवली चार्ज है। तो पॉजिटिवली चार्ज है तो इस रीजन से क्या होता है कि इसका इस पर क्या होता है कि तीव्र माइनस आई इफेक्ट यानी कि इंडक्टिव इफेक्ट यानी कि इंटेंसिव इन क्या पड़ता है, इंडक्टिव इफेक्ट रहता है, माइनस इंडक्टिव इफेक्ट रहेगा, ठीक है। इस प्रभाव के कारण से क्या होगा कि नाइट्रोजन एटम से जुड़े बीटा कार्बन परमाणु, क्या रहे, बीटा कार्बन परमाणु पर क्या है कि काफी इलेक्ट्रॉन न्यून हो जाते हैं, यानी कि वो इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट हो जाते हैं। अब देखो यहाँ पर कि नाइट्रोजन एटम से जुड़े हुए देखो ये तो सभी अल्फा कार्बन है चारों, अब ये यहाँ पर बीटा कार्बन है और यहाँ पर ये बीटा कार्बन है, ठीक है, ये आ जाएगा गामा। तो कहने का मतलब यहाँ पर क्या है कि भाई बीटा जो कार्बन है वहाँ पर क्या होता है कि इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंसी इंक्रीज हो जाती है। क्या होती है, इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंसी क्या होती है, इंक्रीज होती है, यानी कि बढ़ जाती है, काफी हद तक बहुत ज्यादा बढ़ जाती है, जिससे क्या होता है कि इसके साथ जुड़े हुए बीटा हाइड्रोजन का क्या है कि हाइड्रोक्सल आयन द्वारा आसानी से क्या हो जाता है, पृथक्करण हो जाता है, यानी कि यहाँ से वो एलिमिनेट हो जाता है। अब देखो यहाँ पर क्या है कि भाई बीटा हाइड्रोजन है, लेकिन यहाँ से क्या है कि भाई इसके साथ मेथिल ग्रुप है, तो मेथिल ग्रुप क्या करेगा कि इसकी इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंसी को कम करेगा। तो इसकी बजाय यहाँ पर क्या है कि यहाँ पर ऐसा सिस्टम नहीं होता है। भी आपने पढ़ा है कि इंडक्टिव इफेक्ट के लिए यानी कि कोई भी स्पीसीज ऐसी हो कि इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट होती है, तो अगर क्या है उस पर एल्किल ग्रुप इंक्रीज होते हैं तो इसका क्या होता है, प्लस आई इफेक्ट होता है, और उस रीजन से क्या होगा कि इस उनकी क्या होगी, इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंसी कम हो जाती है। भाई जैसे आपने टर्सरी कार्ब कैटायन की बात करें तो वही बात यहाँ पर हो जाएगी कि अब यहाँ पर क्या है कि भाई यहाँ से अगर प्रोटॉन एलिमिनेट होता है तो उस कंडीशन में क्या भाई बीटा कार्बन से एलिमिनेट होगा इस कंडीशन में कि भाई नाइट्रोजन का जो इफेक्ट बता रहे हैं अपन, ठीक है। तो यहाँ पर पहली बात तो है कि भाई यहाँ से अगर हाइड्रोजन एटम यहाँ से रिलीज होता है तो फिर बॉन्ड कैसे फॉर्म करेंगे, दूसरी बात।
ठीक है। वो इस रीजन से, दूसरा रीजन यहाँ पर क्या है कि भाई इस रीजन से भी नहीं हो रहा है, क्योंकि यहाँ पर क्या है कि इसके साथ एक मेथिल ग्रुप भी अटैच है एक्स्ट्रा में, ठीक है, बीटा कार्बन के साथ। तो इससे क्या है कि इसकी इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंसी भी कुछ कम हो जाती है। यानी कि बात क्या है कि इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंसी जो बढ़ती है वो इस कार्बन पर बढ़ती है, ठीक है। तो इस रीजन से यहाँ से क्या है कि प्रोटॉन क्या होगा, हाइड्रोक्सिल आयन के द्वारा क्या हो जाता है, यहाँ से एलिमिनेट हो जाता है, यानी कि वो वाटर मॉलिक्यूल के रूप में इसके साथ बाहर निकल जाता है। और क्या हो जाती है कि एथिलीन यानी कि कम प्रतिस्थापी वाली एथिलीन यहाँ पर फॉर्म हो जाती है, ठीक है ना। इस बात को नोट करते हैं आगे। क्या होता है, इसका कारण यह है कि पॉजिटिव चार्ज धनावेशित charged nitrogen atom, nitrogen atom का तीव्र क्या होता है, तीव्र इंटेंसिव या इंटेंस, ठीक है ना, तीव्र इफेक्ट प्रभाव पड़ता है, पड़ता है। और इस माइनस आई इफेक्ट, इफेक्ट के कारण नाइट्रोजन एटम से जुड़े, नाइट्रोजन एटम से जुड़े beta carbon atom, beta carbon atom काफी इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट, इलेक्ट्रॉन न्यून हो जाते हैं, हो जाते हैं, जिससे इसके साथ जुड़े बीटा हाइड्रोजन, बीटा हाइड्रोजन का हाइड्रोक्सिल आयन, हाइड्रोक्सिल आयन द्वारा आसानी से, सिंपली आसानी से एलिमिनेशन हो जाता है, पृथक्करण, ठीक है ना, सॉरी पृथक्करण बेटा, पृथक्करण, इंग्लिश वर्ड मुझे अभी याद नहीं आ रहा दिमाग में, ठीक है ना, फिर बताऊंगा इसका, पृथक्करण हो जाता है, ठीक है। और एथीन, एथीन या एल्कीन, क्या बोलते हैं अपना, एल्कीन बनती है, ठीक है ना भाई। एल्कीन क्या है कि अगर अपना अदर कोई एग्जाम्पल लेंगे तो एल्कीन फॉर्म होती है। तो और भी एग्जाम्पल हैं, तो उन एग्जाम्पल अपन नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे। जैसे अपने यहाँ पर क्या है कि मेथिल साइक्लोहेक्सेन का अमोनियम का क्या लेते हैं, ये क्वार्टरनरी साल्ट लेंगे, क्वार्टरनरी यानी कि चतुष्क अमोनियम साल्ट लेंगे इसका, तो उस कंडीशन में आपको कौन सी अधिक मात्रा में फॉर्म होगी एल्किन और कौन सी कम मात्रा में होगी, तो वो आपको नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे नेक्स्ट एग्जाम्पल से, ठीक है ना। एक एक दो एग्जाम्पल और भी है तो वो भी बताएंगे आपको, ठीक है। तो आज के लिए यही है, ठीक है, thank you.